नमस्ते, Hare Krishna my dear friends, glossy portico SarvSampoorn channel में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। इस वीडियो में मैं डेली पूजा रिलेटेड सारी पूजा की सामग्री शो करने जा रही हूँ जो मेरे मंदिर में हमेशा रहती है और कोई भी विशेष पूजा आने पर जो भी अलग सामग्री मुझे ज़रूरत होती है वो मैं मार्केट से लेकर के आती हूँ। अदरवाइज मोस्टली सारी चीज़ें मेरे पास पहले से होती हैं, तो वही मैं शो करूँगी कि कौन-कौन सी सामग्री मैं पहले से मंदिर में रखती हूँ और हर मंथ जब सारी मंथली ग्रॉसरी आती है उसमें नोट करती हूँ कि कौन-कौन सी चीज़ें ख़त्म हो गई हैं और उसको फिर से रिफिल कर लेते हैं हम सब। और इससे जीवन थोड़ा आसान हो जाता है, पूजा थोड़ी आसान हो जाती है और ऐसा कभी नहीं होता कि हम पूजा करने बैठे हैं और कोई चीज़ ढूंढ रहे हैं पूजा सामग्री में जो विशेष है और जो हमारे पास अभी उपलब्ध ना हो। इससे आपको भी थोड़ी जानकारी मिलेगी कि आप भी कैसे मेंटेन करके रख सकते हैं चीज़ें और सही समय पे वो चीज़ें कैसे हमारे लिए उपयोगी हो जाती हैं। सबसे उपयोगी चीज़ है हमारा दीपक। तो दीपक के लिए मैंने कौन-कौन सी बत्तियां रखी हैं, क्या-क्या रखा है पहले से, वो मैं शो करती हूँ। इस डब्बे में मैं डेली के पूजा के लिए बत्तियां रखती हूँ। दो दीपक डेली सुबह शाम जलता है, एक आरती के लिए और एक भगवान के सामने प्रज्वलित रहता है। तो ऐसी लंबी वाली बत्तियां और ये गोल वाली बत्तियां। गोल वाली बत्तियां रेड कलर की भी हैं, येलो कलर की भी हैं और ट्रांसपेरेंट भी हैं, वो मैं आगे शो करूंगी। और डेली इसी में से निकाल के मैं दीपक जलाती हूँ। जब ये ख़त्म हो जाती है तो इस तरीके के पैकेट्स हैं जो अभी शो करूंगी, उससे इस डब्बे को रिफिल कर लेती हूँ। तो ये देखिए, ये सारे पैकेट्स हैं हर तरह की बत्तियों के लिए। और जैसे चीज़ें ख़त्म होने वाली रहती हैं उससे पहले ही मैं लेकर के आके इन्हें सारे बॉक्सेस में फिल कर लेती हूँ। अब घी या तेल की बात कर लेते हैं। तो डेली मेरे पूजा में सुबह शाम जो भी जलता है वो देसी घी में ही जलता है, गाय के घी में जलता है। तेल का प्रयोग तभी होता है जब विशेष पूजा होती है, बहुत सारे दीप जलाने होते हैं, तब मैं तिल का तेल भी इस्तेमाल करती हूँ। बट डेली में घी का ही इस्तेमाल होता है। तो आप ये देख सकते हैं कि डेली मैं इससे ही घी निकालती हूँ और दीपक जलाती हूँ। गाय का शुद्ध घी की यही पहचान है, इसका कलर, इसकी महक, इसकी शुद्धता, तो आप देख सकते हैं। और इसके अलावा एक बड़े डब्बे में भी घी रहता है पूरा फुल।
ये देखिए, ये पूरा डब्बा जो है ये भी पूरा फुल है, घी से भरा रहता है। और इसके अलावा पैकेट भी मैं रखती हूँ, कभी भी कमी नहीं होती है। और ख़त्म होने से पहले इस डब्बे में ख़त्म होता है तो इससे भर लेती हूँ, इसमें ख़त्म होता है तो पैकेट से भर लेती हूँ, नहीं रहता है तो मार्केट से ले आती हूँ। तो ये रही हमारी दीपक की बात। और ये है हमारा अखंड दीप का, हमारी बत्ती काफ़ी लॉन्ग आती है ये, तो ये भी मैं रखती हूँ। अभी नवरात्र आने वाले हैं तो इसमें भी इस्तेमाल होंगी। दीपक के बाद आ जाते हैं धूप पर। तो धूप में भी इस तरीके के डब्बे में मेरे डेली यूज़ के धूप होते हैं। अभी आप देखोगे तो शायद इसमें थे, वो ख़त्म हो चुके हैं आज। ये हमारी लोबान के कप्स होते हैं, डिफरेंट फ्लेवर्स के, रोज़ के हैं और ये जनरल हैं। ये गोबर के खाद से बने होते हैं। हफ्ते में एक दिन मैं इसे जलाती हूँ। इसके साथ धूप भी होता है। धूप इसमें से ख़त्म हो गया है बट पैकेट में है, मैं पैकेट में से इसे फिल कर लूँगी। तो मैं दिखा देती हूँ धूप भी। तो ये देखिए डिफरेंट फ्लेवर्स के लैवेंडर धूप है। इसको खोलते ही जितनी सुंदर खुशबू आती है उतना जलाते भी आती है। तो ऐसे बहुत सारे फ्लेवर्स के हैं मेरे पास, मैं इकट्ठा ले आई थी शिवरात्रि के पहले ही और तब से ये धूप चल रहा है और आगे भी काफ़ी दिनों तक चलेगा। ये गूगल धूप है, सेम दूसरा पैकेट। ये चंदन, ये भी पूरा सूखा हुआ धूप नहीं है, आपको जैसा दिखाया था लैवेंडर वाला वैसा है, चंदन फ्लेवर में है। ये गुलाब फ्लेवर में है धूप। हरी दर्शन ब्रांड है ये, लेकिन काफ़ी अच्छा रहता है। ये गुलाब फ्लेवर अगेन एंड ये लैवेंडर। और ये एक स्पेशल धूप है जो पतंजलि का है, दशांगम पाउडर के नाम से आता है। इसे हमें बनाना पड़ता है। इसके अंदर ऐसा धूप के शेप का सांचा दिया हुआ है। वो कैसे बनाना है, क्या बनाना है, इस पैकेट पे पूरा अच्छे से लिखा है, आप देख सकते हैं और बना सकते हैं। और ये है लोबान कप जो मैंने दिखाया था डब्बे के अंदर। इस तरीके का पैकेट आता है। एक दो पैकेट्स और थे मेरे पास, वो ख़त्म हो गए हैं, डिफरेंट फ्लेवर्स वाले, वो लेकर के आने हैं। नवरात्रि में लेकर के आऊँगी तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। ये माचिस का डब्बा, ऐसा बड़ा वाला माचिस आता है, वो भी सिर्फ होम लाइट ब्रांड का ही लाती हूँ। दूसरे ब्रांड की माचिस की तीली देर तक जलती नहीं है, हाथ जलने लगता है और दीप जलता ही नहीं है एक बार में। तो ये होम लाइट की आती है। ये पैक्ड है, ये ओपन है, ये भी पूरी भरी हुई है। ऐसे दो तीन पैकेट एक साथ लेके आने का और यूज़ करने का। धूप की बात हो गई, दीपक की बात हो गई, अब कर लेते हैं रोली, चंदन, हल्दी, गुलाल, ये सब की बात की क्या क्या है क्या क्या नहीं है वो शो कर देती हूँ। ये देखिए छोटा सा ट्रे है, इसमें है रोली, चंदन, इसमें सफ़ेद चंदन है, शिव भगवान को यूज़ होता है। इसमें केसर अष्टगंध चंदन है और इसमें है सिंदूर, इसमें ऑरेंज कलर का सिंदूर है जो दुर्गा मैया हनुमान जी पर भी लगता है, हमारे ऑरेंज कलर का ही सिंदूर लगता है। ये हल्दी कुमकुम का पैकेट एक साथ है। ये खरी हल्दी है, ये पाउडर हल्दी है और ये फूड कलर्स हैं जो मैंने गुलाल बनाए थे, इन्हीं कलर से बनाए थे। और जब हम अष्टदल कमल बनाते हैं तो चावल को भी ये सारे कलर से कलर करके अच्छे से रंगोली पैटर्न में हम अष्ट अष्टदल कमल बना सकते हैं, तो उसके लिए है। ये चंदन की लकड़ी है, इसे घिस करके ही हम लगाते हैं, तो कभी-कभी ये भी यूज़ होता है। ज़्यादातर हमें नेचुरल चंदन ही यूज़ करना चाहिए। देखिए नेचुरल चंदन है, अगर आप ये यूज़ कर रहे हैं तो आपको कोई और चंदन की ज़रूरत नहीं है। और इस, इसके साथ लाल लकड़ी की भी चंदन आती है, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। और हमेशा आर्टिफिशियल चंदन में ज़्यादा खुशबू होती है, जो ओरिजिनल चंदन होता है उसमें भीनी भीनी सी चंदन की खुशबू होती है। तो आप खुशबू पर ना जाएं कि इससे ज़्यादा खुशबू आ रही है तो ये ओरिजिनल है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप इन्हें घिस करके प्रयोग करें और देखें कि रियल चंदन जो होता है वो कैसा होता है। इसमें कपूर था जो कि अब लगभग ख़त्म हो गया है, दूसरा पैकेट यूज़ करूंगी मैं। इसमें क्या है, इसमें है कमल गट्टे जो प्रयोग में आते हैं माता रानी के पूजा में। दूसरे डब्बे में भी चंदन वगैरह है। पहले इस ट्रे का मैं बता देती हूँ क्या क्या है, फिर उसके बाद ये देखिए, ये सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है मेरे लिए, ये धागा और ये सुई। पहले मैंने ये सुई ली थी माला बनाने के लिए, बट ये सुई से माला अच्छे से नहीं बनेगा, आपके हाथ भी दुख जाएंगे। फिर माला बनाने के लिए स्पेशल सुई आती है, आप देखिए कितनी लेंथ की है ये सुई और कितना इसका थिकनेस है। इससे फटाफट माला बन जाता है। आपने पूजा में मेरी मालाएं वगैरह देखी होंगी, कुछ तो रेडीमेड होती है बट कुछ जो लंबी मालाएं होती है वो मार्केट में जल्दी मिलती नहीं है, तो वो मैं इससे ही फटाफट बना लेती हूँ। खासकर मैरी गोल्ड जिसे हम गेंदा बोलते हैं, उसकी माला बहुत अच्छी बनती है इससे। तो आप भी इस तरीके का रेडीमेड रख सकते हैं। फटाफट फूल आया, माला अवेलेबल नहीं है, माला बनाया और पहना दिया भगवान को। अब दूसरी ट्रे मैं दिखाती हूँ। ये दूसरी ट्रे है, इसमें रहता है काला तिल, ऑरेंज सिंदूर, ये है शहद। शहद बड़े डब्बे में अलग से रहता है, पहले हम इसे यूज़ करते हैं, ये ख़त्म हो जाता है तो बड़े डब्बे में से रिफिल कर लेते हैं। ये केसर है जो कि अभी ख़त्म हो गया है, नवरात्रि पर नया लाना है। इसमें सिंदूर है, इसमें ओरिजिनल गुलाल है, हर्बल वाला, ये मैंने बनाया नहीं है, ये रेडीमेड है। ये LadduGopal का मसाज ऑयल है, जिसे हम जैतून का तेल बोलते हैं, फिगैरो ऑलिव ऑयल। तो ये जैतून का तेल LadduGopal का मसाज में यूज़ होता है डेली नहाने के बाद। और ये कोकोनट ऑयल है, ये भी LadduGopal के मसाज के लिए है। और मसाज के लिए मैं हमेशा कोल्ड प्रेस ही यूज़ करती हूँ। कोल्ड प्रेस ऑयल में सारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, तो कोल्ड प्रेस ही आप यूज़ करें। और ये वर्जिन कोकोनट ऑयल है, तो ये काफ़ी अच्छा रहता है, कोई भी ब्रांड का आप यूज़ कर सकते हैं। ये भी चंदन का पूरा पैक है, शिवरात्रि पर लेकर के आई थी। ये देखिए नेचुरल कलर है, इसमें कोई भी अलग से कलर एडेड नहीं है, तो ये शिव भगवान सबको लग सकता है, तो मैं अब ये यूज़ करूँगी। और ये है हमारा, जिसको हमारे लैंग्वेज में बोलते हैं भभूत, ये देखिए, और ऐसे विभूति भी आप बोलते होगे। तो ये है, ये कपूर का पूरा पैकेट है, पतंजलि का है। पतंजलि स्टोर में आपको बहुत सारी पूजा रिलेटेड चीज़ें मिल जाएंगी, वो भी शुद्ध। ये देखिए, ये तो इस्कॉन टेम्पल से लिया था मैंने, शुद्ध केसर चंदन पाउडर, ये बहुत सही रहता है, आप इसे यूज़ कर सकते हैं। ये भी कपूर का डब्बा था जो ख़त्म हो गया, तो मैंने इस पर अक्षत रख दिया था। ये भी लगभग फिनिश होने वाला है, सब रिफिल कर दूंगी मैं अभी पूजा से पहले। अब मैं बात करती हूँ गंगा जल की। तो गंगा जल मेरे पास बहुत ज़्यादा नहीं रहता है, क्योंकि मैं रहती हूँ बैंगलोर में। बैंगलोर में तो हमें या तो मॉल से ख़रीदना पड़ेगा या पूजा की दुकान से ख़रीदना पड़ेगा। तो मैंने ये सारे रखे हैं, दो तीन महीने में न्यू मैं ख़रीद लेती हूँ। ये है हमारा गंगा जल, 250 एम एल है। ऑफर में ये 40 रुपीज़ है, ऐसे इसका प्राइस है 50 रुपीज़। तो 100 रुपये में आधा लीटर आपको गंगा जल मिलता है यहाँ बैंगलोर में। तो ये रहता है, इसे हम खाली करके तांबे के पात्र में रख देते हैं, फिर वो जब तक चलता है फिर इससे रिफिल कर लेते हैं। अब मैं इसमें दिखा रही हूँ क्या क्या है। ये देखिए, इसमें इलायची है, इतनी ही बची है अभी, और ये भी काफ़ी चल जाएगी।
इसमें लौंग है, सुपारी है, हल्दी भी है थोड़ी सी, पूरा पैकेट। इसमें भी इलायची है। ये सब हमेशा रहता है मंदिर में। आपने मेरा मंदिर तो देखा है, उसके नीचे की स्टोरेज भी देखी है, मंदिर ऑर्गेनाइजेशन वीडियो भी देखा है, बट वो मैंने अब अपडेट कर दिया है। अब मंदिर ऑर्गेनाइजेशन पूरा मैंने चेंज किया है। पहले जो था वो तो काफ़ी पुराना था, अब ट्वेंटी ट्वेंटी वन आ गया है, काफ़ी दिन हो गए हैं। अब देख लेते हैं बाकी सामग्री। यह है कलावा। ज़्यादातर जगह पर ऐसा कलावा मिलता है पूजा की शॉप्स पे, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। फिर ऐसे भी मिलते हैं रील्स में, नहीं तो सबसे बेस्ट रहता है पतंजलि का कलावा। ये पूरा पैकेट न्यू है, ये मैंने यूज़ नहीं किया है, पहले ये सब ख़त्म कर रही हूँ मैं, उसके बाद यूज़ करूँगी। बट मैं आपको शो कर देती हूँ कि पतंजलि का कलावा होता कैसा है और दिखता कैसा है। प्योर कॉटन होता है पतंजलि का कलावा। पतंजलि स्टोर जाइए आप, पूजा की मैक्सिमम सामग्री वहीं मिल जाएगी। यहाँ तो सामने ही पतंजलि स्टोर है, तो मैं फटाफट चली जाती हूँ, लेके आ जाती हूँ। यहाँ कहीं दूर जाना नहीं पड़ता है। ये सारे कलावा ऐसे ही हैं मेरे पास। ये देखिए, ये है जनेऊ, कुछ कलर करके रखे हुए हैं गणपति जी के लिए हल्का सा, कुछ प्योर ऐसे वाइट हैं, वो शिव जी पे चढ़ेंगे। इसमें हवन सामग्री रखी है थोड़ी सी जो पैक से बाहर है, पहले ये यूज़ करेंगे फिर पैकेट खोलेंगे हम। यह है हवन सामग्री पतंजलि की, खुला पैकेट है इसका, मैंने बहुत सारा यूज़ किया है। ये देखिए ऐसी रहती है बनी बनाई। आप घर में भी हवन सामग्री बना लेते हैं, बट मेरे पास तो मुझे समय की बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है, तो मैं तो उतना नहीं बना पाती हूँ, बट जो बना लेते हैं इससे उत्तम कुछ है ही नहीं। ये सब श्रृंगार का सामान है, इत्र वगैरह मैंने पहले भी शुरू किया है, कुमकुम, ये सारे आई लाइनर्स, ये सब भगवान का श्रृंगार मैं खुद करती हूँ। आपने देखा होगा मेरे विग्रह में कोई भी परमानेंट श्रृंगार नहीं है, सिर्फ कन्हैया जी जो कृष्ण जी हैं हमारे, उनके चेहरे पर परमानेंट श्रृंगार है। इसके अलावा किसी का भी परमानेंट श्रृंगार नहीं है। मुझे बहुत अच्छा लगता है अपने हिसाब से भगवान जी को सजाना, हर श्रृंगार के साथ उनका नया लुक निखर करके आता है, इसलिए मैं परमानेंट श्रृंगार नहीं कराती हूँ। इसके बाद बात कर लेते हैं प्रसाद की, जो भोग लगाते हैं भगवान को। तो ड्राई भोग इसमें रहता है, मिश्री, इलायची दाना जिसे बोलते हैं, बताशे, ड्राई फ्रूट्स। तो अभी सारे कुछ ख़त्म है, सिर्फ ड्राई फ्रूट्स बचे हैं। ये देखिए किशमिश है, ये बादाम है, अभी ये ख़त्म हो जाएंगे फिर मैं इस डब्बे को फुल कर लूँगी। ऐसा एक और डब्बा है जो कि खाली हो चुका है, इसमें भी घी है और बत्तियां हैं। इसे अभी गर्म करके मुझे पूरा सेट करना है।
ये छोटे छोटे मैच बॉक्सेस हैं, ये ट्रैवलिंग में मैं यूज़ करती हूँ, LadduGopal को ट्रैवलिंग में ले जाती हूँ तब मैं। ये रहे आसन। अब गर्मियाँ आ रहे हैं तो इस टाइप के साटिन के आसन हैं जो मैं रखती हूँ गर्मियों में। ठंड में तो वेलवेट या कोई भी जरी के काम वाला आसन लगा देती हूँ। तो ये सब धुले हुए रखे रहते हैं मंदिर में, कभी ये बिछा दिया कभी वो लगा दिया। अब एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है मेरे पास जो मैं शो करती हूँ, आपको हेल्प करेगी, तो वो है ये कमांड हुक्स जिसे बोलते हैं। इसमें चिपकाने के लिए दिया रहता है, लिखा रहता है कि स्टिकर के साथ कैसे चिपकाना है। कमेंट करोगे तो मैं बता दूंगी, क्योंकि मेरे मंदिर में मैं हमेशा यही यूज़ करती हूँ। इसी से सारी चीज़ें हैंग की हुई हैं। मैंने कुछ भी कील या कांटी से नहीं टांगा है, सब कुछ इससे चिपका करके टांगा है, क्योंकि मैं कील डालूंगी मंदिर में तो मेरा मंदिर खराब हो जाएगा और मैं नहीं चाहती हूँ मेरे मंदिर में कहीं भी कील डालना, तो मैं इससे चिपका देती हूँ। और एक बार चिपकाया ये कभी नहीं गिरता है। जितने भी लक्ष्मी नारायण का आपने देखा है फोटो, हनुमान जी का, जो भी हैंग किए हुए हैं सारे कुछ इससे ही हैंग किए हुए हैं। बहुत अच्छा। इनमें बड़े साइज भी आते हैं, अगर आपको कुछ हैवी टांगना हो तो ये तो ये मैं हमेशा रखती हूँ। कभी मुझे लुक चेंज करना हो मंदिर का तो मैं इससे कर लेती हूँ। अब आ जाते हैं डेली यूज़ के बर्तन के लिए। क्या है मेरे डेली यूज़ के बर्तन और कैसे रखती हूँ। इसमें सारे प्लेट्स, ग्लासेस, दिया, लोटकी और भी कलर्स, बहुत सारी चीज़ें इसमें डेली यूज़ की रहती हैं। डेली यूज़ में तो बड़े बर्तन लगते नहीं हैं, छोटे-छोटे ही बर्तन लगते हैं, तो मैं सारा इस बास्केट में करके रख देती हूँ। और ये किचन में एक कोने पे रखा रहता है, जो धोती हूँ इसमें रख देती हूँ, इससे धुले हुए डेली इस्तेमाल कर लेती हूँ, क्योंकि बर्तन ज़्यादा है तो हम मुझे डेली डेली ऐसा धुलना भी नहीं पड़ता है। और हमारे यहाँ नॉनवेज वगैरह कुछ बनता नहीं है कि मुझे कुछ अलग रखने की ज़रूरत पड़े, तो ये किचन में एक कोने पे रखती हूँ, मंदिर में मैं ये नहीं रखती हूँ। और हनी का डब्बा तो ये है, ये हनी का डब्बा यूज़ होता है पूरा का पूरा मंदिर में, अभिषेक करने में बहुत काम में आता है। या भोग भी लगा सकते हैं दूध में। जब हम LadduGopal को दूध देते हैं तो केसर के साथ हनी डाल के आप दे सकते हैं उनको गुनगुने दूध में, बहुत ही टेस्टी लगेगा उन्हें भी। हमेशा तो मिश्री हम देते ही हैं, लेकिन हनी देंगे तो उनके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो मैंने लगभग सारी पूजा की सामग्री मेरी डेली यूज़ वाली कवर कर दी है, आप भी देख सकते हैं। मैं पूरा फिर से लुक दिखा देती हूँ। इतनी सारी सारी चीज़ें मेरे मंदिर में आ जाती हैं। मेरे मंदिर में इतनी जगह है, सारे ड्रॉर्स में आ जाते हैं। कोई भी चीज़ मैंने बाहर नहीं रखी है, सिर्फ ये बर्तन का टोकरा जाता है किचन में। इसके अलावा बाकी पूरी सामग्री मंदिर में होती है। बड़े-बड़े डब्बे में स्टोरेज का काम रहता है, उनको हम शिफ्ट करके रखते हैं। छोटे डब्बों में वो ख़त्म हो जाते हैं, तब बड़े डब्बों से रिफिल कर लेते हैं। तो I hope आपको ये वीडियो थोड़ी क्लियर I hope आपको ये वीडियो में कुछ जानकारी मिली हो। अगर आपने ये वीडियो पूरा देखा है तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए कि कौन सी ऐसी सामग्री है जो मेरे पास ख़त्म हो गई है या इस वीडियो में नहीं है, जो नवरात्रे में लगेगी तो मैं उसे लिस्ट में ऐड करूँगी और शॉपिंग करूँगी। यदि आपको पता हो तो कमेंट में लिखिए और आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप बस इतना लिखिए, जय माता दी। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए क्योंकि आपको ऐसे ही जानकारी वाली वीडियो हमेशा मिलती रहेगी। तब तक के लिए आप अपना बहुत बहुत ख्याल रखिए। Take care, bye bye, love you all. Hare Krishna, जय माता दी।